दोस्तों, आज हम आपको विनय थ्रेसर में चना और मसूर की सेटिंग कैसे बनाते हैं वो हम आपको बताने जा रहे हैं। दोस्तों, आप देख सकते हैं हमारे पास विनय थ्रेसर खुरई है। वैसे थ्रेसर तो वैज्ञानिक काफ़ी प्रकार के चलाई हुई है, मल्टी क्रॉप है, कोई सोनालिका है, कोई कुछ है, लेकिन उनका कुछ अलग तालमेल होता है। लेकिन इनकी ये विनय खुरई के थ्रेसर में जो सेटिंग होती है उसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। जैसा कि हम बता दें, ये पूरे तरह से बीटर हैं। ये बीटर हमारे गेहूं की सेटिंग के हैं। ये बीटर यहाँ मिलाने चाहिए, बीटर वहाँ से नहीं सेट होते। जैसे कि ये पट्टी है, ये पट्टी और इसके बीटर के बीच में सिर्फ एक अंगुल का बीच है, इसलिए हमें इसको घटाना पड़ेगा, कम करना पड़ेगा, इसलिए। और जैसे इधर हम बना चुके हैं, यहाँ पे जैसे ये दो अंगुल का बीज हो गया, दो अंगुल ये बीटर हमने कम कर दिया है, ये दो अंगुल, और इसको तीन अंगुल, एक अलाइनमेंट बनाना है हमको। हम तीन तीन का कोड बना रहे हैं। <coughs> तीन में जैसे फर्स्ट बीटर हमने बड़ा छोड़ दिया, इसके बाद हमें तीन बीटर छोटे रखने हैं, फिर इसके बाद में एक बड़ा करना है, फिर तीन छोटे रखने हैं, फिर इसके बाद एक बड़ा करना है और फिर बाकी जो बचेंगे वो छोटे रहेंगे। फिर अगली लाइन में हमें क्या करना है, अगली लाइन में सेम टू सेम नहीं रहेगा। जैसे हमने यहाँ दो छोटे रखे, छोटे से शुरुआत की और यहाँ एक बड़ा किया, यहाँ एक बड़ा किया। ये भी काफ़ी बड़ा है ये गेहूं की सेटिंग के हिसाब से, लेकिन इसको खोल के हम छोटा करेंगे। और ये तीन छोटे हो गए, फिर एक बड़ा हुआ और ये तीन छोटे हुए, फिर लास्ट में फिर से बड़ा हो गया। कोई बात नहीं। जैसे इस लाइन में इसको हमने बड़ा किया, इनको छोटा किया, तो अगली लाइन में इसको बड़ा किया और इनको छोटा किया, मतलब इसी तरह से आउट ऑफ क्रम चलेगा। अगली लाइन में हम क्या करेंगे, अगली लाइन में हमने तीन छोटे कर दिए और तीन छोटे करने के बाद फिर अगला नेक्स्ट बड़ा किया और फिर तीन छोटे कर दिए, नेक्स्ट बड़ा किया, जो बचे वो छोटा कर दिया। इसके बाद नेक्स्ट लाइन में हमने क्या किया, फर्स्ट नंबर का ही बड़ा किया और तीन छोटे, फिर बड़ा, तीन छोटे, फिर बड़ा और दो छोटे। इसके सामने जो भी बीटर रहेगा, जैसे ये बड़ा है तो बड़ा के सामने बड़ा नहीं हो सकता, बन रहा है वो।
टच कर लिया, मतलब जो इस लाइन में यहाँ पे बड़ा हमने किया है, इसके सामने वाला बड़ा नहीं हो सकता, क्योंकि अगर सामने सामने ही बड़ा हो जाएगा तो दलहनी फसल तोड़ने का डर रहेगा। और जब यहाँ बड़ा किया है तो फिर हमने यहाँ बड़ा दे दिया, वहाँ छोटा कर दिया, यहाँ बड़ा दे दिया, फिर यहाँ तीन लाइनें छोटे, तीन मीटर छोटे कर दिए, इसके बाद बड़ा, फिर तीन छोटे, फिर बड़ा, ऐसे बनाया। इसी तरह से हमारी आठ लाइनें हैं, आठ लाइनों को कंप्लीट कर लेना। और गेहूं में, गेहूं की सेटिंग के बारे में अगला वीडियो हम फिर से बताएंगे। इसकी एक और सेटिंग है, ये तो हम अपने हिसाब से ग्रामीण सेटिंग बताएं। कंपनी जो सेटिंग करके देती है उसका कुछ अलग अलाइनमेंट होता है। कंपनी कैसे सेटिंग करती है वो हम आपको बता रहे हैं। कंपनी एक क्रम से लेती है, जैसे नया थ्रेसर आता है, विनय का हो, गुरु नानक का हो, विजय का हो, या किसी भी कंपनी का हो, खुरई थ्रेसर हो या सोनालिका हो, कंपनी सेटिंग बना के देती है। जैसे ये मीटर आपका सबसे छोटा, इतना नहीं, मतलब इसको पूरा बोल्ट ऊपर तक जाएगा, कंपनी के हिसाब की सेटिंग है इतना, अब पूरा अंदर डाल देंगे। फिर इसके बाद में अगले वाला बोल्ट इतना, फिर अगले वाला और थोड़ा, फिर और अगले वाला और थोड़ा, फिर लास्ट वाला फुल साइज। और जब दूसरी लाइन, दूसरा क्रम शुरू होता है दूसरी लाइन का, तो यहाँ से ले लेते हैं, यहाँ वाला बड़ा है तो इधर वाला बड़ा रहेगा। फिर इसी क्रम से कंपनी सेटिंग देती है। लेकिन उसमें क्या होता है, माल झरने में, मतलब नीचे जाली से जाने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है, इसलिए हम सेटिंग, ग्रामीण सेटिंग अपने हिसाब से बनाते हैं। अपने हिसाब से जो हम सेटिंग बनाते हैं उसमें हमें कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण लगा, ना एक भी माल टूटता है, एक भी दलहनी फसल टूटती है, ना ही <coughs> किसी भी प्रकार का बिगाड़ नहीं होता है, अच्छा माल आता है। और एक सेटिंग है, इसमें इतना बीटर ही घटाने से सेटिंग नहीं बनेगी, कुछ हमें और करना पड़ेगा। वो क्या है हम अभी आपको बताते हैं। इतना होने के बाद हमने मसूर की सेटिंग में जाली चेंज नहीं करनी है। अगर हमें चना की सेटिंग बनाना तो हमें जाली भी बदलनी पड़ेगी। अभी इस समय गेहूं की जाली पड़ी हुई है, आप देख सकते हैं, थोड़ा अंधेरा है, थ्रेसर हम पूरी तरह से ओपन नहीं किए हैं, लेकिन फिर भी अगला वीडियो हम आपको जाली भी दिखा देंगे। और यहाँ पे क्या है कि अभी हमने गेहूं की जाली इसलिए लगा के रखे हैं, छोटी जाली, कि मसूर कतरना, मसूर की कतराई में गेहूं की ही जाली काम करती है, क्योंकि अगर हम चने की जाली डालेंगे तो मसूर की जो वो छोटे छोटे दमले होते हैं ना, वो भी बाहर चले जाएंगे और अच्छी तरीके से मसूर साफ नहीं आएगी। इसलिए मसूर और गेहूं का लगभग आकार होता है, तो इसलिए मसूर में गेहूं की जाली चलेगी और अगर चना कतरना है हमको, चना की कतराई में हमें चने की जाली डालनी पड़ेगी। वो हो गया। इसके अलावा भी हमें एक सेटिंग बनानी पड़ेगी, तभी हमारा अच्छा माल आएगा। वो सेटिंग क्या है हम बना हम आपको बताते हैं। आइए उधर, जैसे कि हम आपको बता दें, अगली सेटिंग क्या है, झूला सेटिंग। झूला में क्या करना है कि जैसे ये बेल्ट है, अभी हमने उतार दिया है इसको, बेल्ट को, बेल्ट इसमें चढ़ा दिया जाएगा जब, तो यहाँ से झूला आपका रोटेट करेगा, झूला आगे पीछे करने का। तो झूला आगे पीछे जैसे अभी इस समय हमने चना के हिसाब से बना रखा है, चना के हिसाब से क्या है ये आपको दिखाई दे रहा होगा। इसमें क्या करना है हमको कि मतलब इसको ये बोल्ट ढीला करना है। अगर हमको चना, मसूर, लाही, सरसों या मतलब कुछ भी कतरना है, वैसी तिलहन और दलहन वाली फसल, तो तिलहन और दलहन में हमको इसको फुल ऊपर चढ़ा देना, ढीला करके फुल ऊपर चढ़ा देना, ताकि छन्ना ये जो आपका झूला रहेगा वो ज़्यादा आगे पीछे करेगा, जिसके कारण यहाँ पे छन्ने में जो होगा बोआज नहीं लगेगी, मतलब वहाँ पे माल रुकेगा नहीं, तुरंत एकदम यहाँ छन्ने पर बोआज लगने का डर रहता है। और छन्ना थोड़ा इनसे जो है एडजस्ट करके, ये थोड़े ढीले करके चारों तरफ के थोड़ा नीचे करना पड़ेगा, क्योंकि नीचे नहीं करेंगे तो हमारा माल वहाँ से निकलने में प्रॉब्लम हो जाएगी और तुरंत ये जो है माल रुक जाएगा। जब माल रुकेगा तो धीरे धीरे वहाँ ठप जाएगा, जब माल भर जाएगा तो वो ऊपर उठाना सीधा भूसे में फेंकने लगेगा, भूसा में फेंकेगा या तो माल तोड़ेगा। इसलिए इसकी मार पूरी तरह से बढ़ा के रखना। और हमें जब खाद्यान्न कतरना होता तो खाद्यान्न की सेटिंग तो हम फिर अगले वीडियो में बताएंगे, अभी हम दलहन और तिलहन की सेटिंग कर रहे हैं। इसलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए मैं पुष्पराज हद तक से नमस्कार।